चुनाव से पहले किसी को लग रहा है झटका तो किसी को हो रहा है बम्पर फायदा, लेकिन जनता के दिलों पर कौन करेगा राज, यह आने वाले तीन दिसंबर को पता चल जाएगा। लेकिन मध्य प्रदेश में बदलते सियासी समीकरणों से जुड़ी तमाम बड़ी खबरों के साथ मैं सबा शाहिद शेख एक बार फिर से स्वागत करती हूं आप सभी का हमारे खास प्रोग्राम एमपी का रन में। खबरों को विस्तार से जानने से पहले एक नजर आज की सुर्खियों पर। चुनाव से पहले सिंधिया को बड़ी राहत, राज्यसभा निर्वाचन को चुनौती देने वाली याचिका खारिज। सीएम शिवराज का चुनावी दाव, बेघर लोगों को जमीन देने का किया ऐलान। सियासत के बयानों में अब बाप की एंट्री, शिवराज के बयान पर कमलनाथ का पलटवार। सीएम शिवराज पर Congress का गंभीर आरोप, चुनाव आचार संहिता का किया उल्लंघन। मतदान जागरूकता के लिए अनोखी पहल, दुकानदारों ने किया गजब का ऐलान, रखी एक शर्त। पहली खबर में बात करेंगे Jyotiraditya Scindia को मिली बड़ी राहत की। दरअसल सुप्रीम कोर्ट ने तेरह अक्टूबर को केंद्रीय मंत्री ज्योतिरादित्य एम सिंधिया के राज्यसभा के लिए निर्वाचन को चुनौती देने वाली याचिका खारिज करते हुए Jyotiraditya Scindia को बड़ी राहत दी है। न्यायमूर्ति ऋषिकेश राय और न्यायमूर्ति संजय करोल की पीठ ने मध्य प्रदेश राज्य में राज्यसभा के लिए केंद्रीय नागरिक उड्डयन और इस्पात मंत्री ज्योतिरादित्य एम सिंधिया के चुनाव को चुनौती देने वाली विशेष इजाजत देने वाली याचिका खारिज कर दी। सिंधिया के खिलाफ दायर चुनाव याचिका में एक प्रारंभिक मुद्दे को चुनौती दी गई थी कि क्या केवल एफआईआर दर्ज होने से एक लंबित आपराधिक मामला बनता है जिसका खुलासा संभावित उम्मीदवार के नामांकन पत्र में किया जाना चाहिए। लोक प्रतिनिधित्व अधिनियम उन्नीस सौ इक्यानवे और उस आदेश को चुनौती देते हुए दायर की गई समीक्षा याचिका को खारिज कर दिया गया। आपको बता दें कि इस याचिका को खारिज करते हुए खंडपीठ ने कहा कि याचिकाकर्ता की तरफ से आदेशों में हस्तक्षेप का कोई मामला नहीं बनाया गया है। ज्योतिरादित्य एम सिंधिया का प्रतिनिधित्व वरिष्ठ वकील एन के मोदी और सिद्धार्थ भटनागर के साथ साथ वकील फरिया अहमद खान और करजावाला एंड कंपनी एडवोकेट्स की एक टीम ने किया। याचिकाकर्ता का प्रतिनिधित्व वरिष्ठ अधिवक्ता अनूप जॉर्ज चौधरी ने किया। जस्टिस रिकेश राय और जस्टिस संजय करोल की पीठ ने कहा कि मध्य प्रदेश हाईकोर्ट के आदेश के खिलाफ कोई मामला नहीं बनता है। अदालत ने कहा कि Congress नेता गोविंद सिंह की याचिका में दखल देने का आधार नहीं बनता है। गोविंद सिंह ने 19 जून 2020 को सिंधिया की उम्मीदवारी को चुनौती दी थी। गोविंद सिंह ने अपनी याचिका में कहा था कि शपथ पत्र के साथ नामांकन पत्र में सिंधिया ने भोपाल में दर्ज एफआईआर के संबंध में जानकारी नहीं दी थी। वहीं आरोप लगाया गया था कि सिंधिया ने अपने नामांकन पत्र में एफआईआर की जानकारी नहीं देकर तथ्यों को छिपाया। ये भ्रष्ट आचरण की तरह है। लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने इस याचिका को खारिज करते हुए Jyotiraditya Scindia को बड़ी राहत दी।
दूसरी खबर में बात करेंगे सीएम शिवराज के नए चुनावी दाव की। दरअसल मध्य प्रदेश में 17 नवंबर को विधानसभा चुनाव होने हैं। भारतीय जनता पार्टी ने अब तक उम्मीदवारों की चार लिस्ट जारी कर दी है। सूबे के सीएम शिवराज सिंह चौहान लगातार एक्टिव नजर आ रहे हैं और लोगों से मिल रहे हैं। ऐसे में शिवराज सिंह चौहान ने जनता से एक और बड़ा वादा किया है। सीएम ने फिर से सरकार बनने के बाद राज्य में रह रहे बेघर लोगों को जमीन देने का वादा किया है। इसी के साथ उन्होंने लाडली बहनों को भी एक गुड न्यूज दी है। सीएम ने कहा है कि लाडली बहना योजना ने घर में महिलाओं का सम्मान बढ़ाया है, क्योंकि अब इन महिलाओं के परिवार के सदस्य उनके साथ सम्मान के साथ व्यवहार करते हैं। सीएम शिवराज ने कहा है कि जो लोग पिछले कई सालों से मध्य प्रदेश में रह रहे हैं लेकिन उनके पास जमीन नहीं, उन्हें जमीन दी जाएगी। राज्य में बेघर लोगों को को भूखंड उपलब्ध कराए जाएंगे ताकि प्रधानमंत्री आवास योजना के साथ साथ मुख्यमंत्री आवास योजना के तहत घर बनाए जा सके और कोई भी बिना घर के ना रहे। सीएम शिवराज ने आगे कहा है कि लाडली बहना योजना महिलाओं को आर्थिक रूप से सशक्त बनाने और घर के साथ साथ समाज में उनके सम्मान को बढ़ाने के उद्देश्य से शुरू की गई है। दरअसल आपको बता दें कि लाडली बहना योजना इसी साल मार्च में सीएम शिवराज ने शुरू की। योजना के तहत हर पात्र महिला को हर महीने एक हजार दो सौ पचास रुपये की वित्तीय सहायता दी जाती है। सीएम शिवराज राज्य की राजधानी में गोविंदपुरा निर्वाचन क्षेत्र में महिलाओं को संबोधित कर रहे थे। सीएम शिवराज ने कहा है कि जिन महिलाओं को वर्तमान में लाडली बहना योजना का लाभ नहीं मिल रहा है उन्हें चिंता करने की जरूरत नहीं है, क्योंकि वो बाद में ये सुनिश्चित करेंगे कि उन्हें भी इसमें शामिल किया जाए। उन्होंने ये भी वादा किया कि दोबारा सत्ता में आने के बाद धीरे-धीरे उनकी सरकार इस योजना के तहत दिए जाने वाले मासिक लाभ को चरणों में बढ़ाकर तीन हजार रुपये कर देगी। तीसरी खबर में बात करेंगे चुनावी बयानबाजी में बाप की एंट्री की। दरअसल मध्य प्रदेश के चुनावी माहौल में अब बाप के नाम पर जुबानी जंग शुरू हो गई। सबसे पहले सीएम शिवराज सिंह चौहान ने Congress नेता प्रियंका गांधी के भाषण पर तंज कसते हुए कहा कि ना लेना ना देना, कुछ भी बोलो, अपने बाप का क्या जाता है। इस पर पलटवार करते हुए पीसीसी चीफ कमलनाथ ने कहा कि प्रियंका गांधी के शहीद पिता के बारे में ये भाषा अमर्यादित है। दरअसल सीएम चौहान ने कहा है कि जिस गांधी परिवार ने पूरे देश को ठगा उसे कमलनाथ ठग रहे हैं। 2018 में कमलनाथ ने राहुल गांधी से झूठे वचन दिलवाए और 2023 में प्रियंका गांधी से झूठी गारंटियां दिलवा रहे हैं। सीएम शिवराज ने आरोप लगाया कि मंडला में प्रियंका गांधी ने बिना पढ़े ही पढ़ो और पढ़ाओ की घोषणा कर दी। Congress पूरी तरह से कंफ्यूज है। सीएम शिवराज ने आगे कहा था कि मैंने वो वीडियो देखा, प्रियंका कई घोषणाएं करके बैठ गई, फिर Congress नेता उठे और बोले एक और कर, उन्हें पता ही नहीं क्या घोषणा करनी है। Congress नेताओं की तरफ से उन्हें घोषणाएं पढ़ाई ही नहीं गई। उन्होंने प्रियंका, कमलनाथ और सुरजेवाला के बीच मंच पर हुई बातचीत का हवाला देते हुए कहा कि Congress नेताओं ने लिख कर दिया है हर साल स्कूली बच्चों को रुपए देंगे, लेकिन प्रियंका से कहा कि वो हर महीने पढ़े।
लिखते कुछ हैं और पढ़ने को कुछ और कहते हैं। सीएम शिवराज ने आरोप लगाया कि कमलनाथ ने बच्चों का लैपटॉप और साइकिल बंद करा दी थी, मेधावी योजना को ठंडे बस्ते में डाल दिया। लगातार राहुल गांधी और प्रियंका गांधी से झूठ बुलवाया जा रहा है। ये पब्लिक है, Congress का सच जानती है। इसके बाद सीएम शिवराज सिंह चौहान ने सोशल मीडिया पर एक्स पर पोस्ट करके कहा कि प्रियंका गांधी, मैं ध्यान भटका नहीं रहा बल्कि ध्यान दिला रहा हूँ। आपसे जो लोग ये घोषणाएं करा रहे हैं उनका ट्रैक रिकॉर्ड खराब है। वहीं Congress की तरफ से पूर्व मुख्यमंत्री और पीसीसी चीफ कमलनाथ ने तीखे ढंग से सीएम शिवराज के आरोपों का जवाब दिया। आज आपने सारी मर्यादाओं को तोड़ते हुए कह दिया कि गांधी परिवार ने देश को ठगा है, उनके बाप का क्या जाता है। जिन प्रियंका गांधी के पिता के बारे में आप इस भाषा का इस्तेमाल कर रहे हैं वो भारत रत्न स्वर्गीय राजीव गांधी मातृभूमि के लिए शहीद हुए थे। कमलनाथ ने आगे कहा कि प्रियंका गांधी की दादी इंदिरा गांधी ने देश की एकता अखंडता के लिए अपना लहू भारत माता को समर्पित किया था। आपकी झूठ फरेब की राजनीति आपको मुबारक हो। मुझे और पूरे हिंदुस्तान को गांधी परिवार पर गर्व है क्योंकि गांधी देश के लिए जीना और मरना जानते हैं। एक बात और कि Congress झूठी घोषणाएं नहीं करती, हम तो उसी सनातन वाक्य पर चलते हैं, प्राण जाए पर वचन न जाए। चौथी खबर में बात करेंगे सीएम शिवराज पर लगाए गए गंभीर आरोप की। दरअसल मध्य प्रदेश में चुनाव की तारीखों का ऐलान हो चुका है, आचार संहिता लग चुकी है, सरकार अब कोई भी घोषणा नहीं कर सकती। ऐसे में भोपाल की एक सभा में प्रचार प्रसार के दौरान मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने कहा कि अब मैंने लाडली बहन के लिए पैसे एक हजार रुपये से बढ़ाकर एक हजार दो सौ पचास रुपये कर दिए। इस बार पता चल गया था कि आचार संहिता दस से पहले लग रही तो मैंने चार तारीख को ही डाल दिए। अगली बार मगर ऐसे नहीं डाल पाऊंगा क्योंकि कांग्रेसी तो रोते ही रहते हैं कि ये क्या कर रहा है, मगर चिंता मत करना, चुपके से डाल दूंगा। वहीं मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान के इस बयान पर Congress ने आपत्ति दर्ज की। मध्य प्रदेश Congress के अध्यक्ष कमलनाथ के मीडिया सलाहकार पीयूष बबेले ने ट्वीट कर कहा है कि शिवराज जी खुलेआम आचार संहिता की धज्जियां उड़ा रहे हैं। उन्होंने कहा कि आचार संहिता लगने के बाद चुपके से पैसे डाल दूंगा, ये चुपके से क्या होता है। बबेले ने ट्वीट करते हुए लोगों को पहचानना होगा कि राज्य का असली ठग कौन है, ठगराज को पहचानिए। इस मामले पर चुनाव आयोग से कार्रवाई की भी मांग की है। वहीं पूर्व मुख्यमंत्री दिग्विजय सिंह ने भी शिवराज सिंह चौहान के बयान को लेकर उन पर निशाना साधते हुए चुनाव आचार संहिता उल्लंघन का आरोप लगाया। उन्होंने कहा कि चुनाव आयोग को शिवराज सिंह चौहान के बयान पर संज्ञान लेना चाहिए। दिग्विजय सिंह ने कहा कि मामा ये आदत हो गई है कि चुपके से पैसे डाल दे। पहले तो भ्रष्ट एमएलए की जेबों में पैसे डालकर विधायक बने और अब देखिए क्या कर रहा है। इलेक्शन कमीशन इस मामले में संज्ञान ले। इस विवाद के बीच BJP का कहना है कि Congress लाडली लक्ष्मी योजना और मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान से इतनी घबरा गई है कि उन्हें तो इस योजना से ही आपत्ति। महिला सशक्तिकरण के लिए वैसे तो कुछ कभी कुछ नहीं किया, उन्होंने कहा कि मगर अब जब सीएम शिवराज सिंह चौहान महिलाओं की जिंदगी बदलने का काम कर रहे हैं तो आपत्ति हो रही है। Congress तो इस योजना को ही बंद करना चाहती। Congress नहीं चाहती है कि राज्य की महिलाओं का कल्याण हो, उन्हें मदद मिले।
वहीं पांचवी और आखिरी खबर में बात करेंगे मतदान को लेकर जागरूकता की पहल की। दरअसल मध्य प्रदेश में 17 नवंबर को विधानसभा चुनाव की वोटिंग होनी है। ऐसे में राज्य के वोटरों को जागरूक करने के लिए इंदौर के दुकानदारों ने एक स्पेशल ऐलान कर दिया है। दुकानदारों ने वोटिंग वाले दिन मतदाताओं को फ्री में पोहा जलेबी खिलाने की घोषणा की है, लेकिन इसी के साथ एक शर्त भी रखी। देश के सबसे साफ सुथरे शहर इंदौर की मशहूर चाट चौपाटी छप्पन दुकान के दुकानदारों ने आगामी विधानसभा चुनावों में मतदान को बढ़ावा देने के लिए अनोखी पहल की है। दुकानदारों ने घोषणा की है कि मतदान के दिन यानी 17 नवंबर को वोट डालने वाले हर उस व्यक्ति को इस चाट चौपाटी में पोहे जलेबी का मुफ्त नाश्ता कराया जाएगा, जो उन्हें अपनी उंगली पर लगा अमिट स्याही का निशान दिखाएगा। यानी अगर कोई फ्री में पोहा जलेबी खाना चाहता है तो उसे उंगली पर लगे निशान को दिखाना होगा। छप्पन दुकान व्यवसायी संघ के अध्यक्ष गुंजन शर्मा ने बताया कि स्वच्छता के पैमानों पर इंदौर देश भर में पहले पायदान पर है। हम चाहते हैं कि हमारा शहर मतदान के मामले में भी अव्वल रहे। इसके लिए हमने वोट देकर आने वाले मतदाताओं को मुफ्त पोहा जलेबी खिलाने का फैसला किया है। छप्पन दुकान चाट चौपाटी में मतदाताओं के लिए मुफ्त पोहे जलेबी की पेशकश 17 नवंबर को सुबह 9 बजे तक रहेगी और इसके बाद हर मतदाता को पूरे दिन पोहा जलेबी की कीमत में 10% की खास छूट दी जाएगी। भारतीय खाद्य सुरक्षा नियामक ने संबंधित पैमानों पर खरा उतरने के कारण छप्पन दुकान को क्लीन स्ट्रीट फूड हब का दर्जा दे रखा है। इस चाट चौपाटी पर स्वाद के शौकीनों का हमेशा जमावड़ा लगा रहता है और यहाँ अच्छी खासी भीड़ भी होती है। विधानसभा चुनावों की सरगर्मियों के दिनों दिन जोर पकड़ने के बीच इन दिनों छप्पन दुकान में पकवाने के चटकारों के साथ ही चुनावी मुद्दों पर चर्चाएं भी खूब हो रही है। छप्पन दुकान पहुंचने वाले ज्यादातर स्थानीय मतदाताओं का मानना है कि शहर की बरसों से बदहाल यातायात व्यवस्था में सुधार बेहद जरूरी है और सूबे की अगली सरकार को इसके लिए ठोस कदम उठाने चाहिए। हमारे खास प्रोग्राम एमपी का रन में आज के लिए इतना ही। फिर हाजिर होंगे आपके सामने एमपी की बड़ी खबरों के साथ। तब तक के लिए देखते रहिए Capital TV. नमस्कार।